अधिक क्वांटिटी में केले का चिप्स बनाने के लिए आज हम ये जो छोटे साइज की कॉम्पैक्ट मशीन लेकर आए हैं, ये मशीन सिर्फ एक घंटे में तीन क्विंटल केले का चिप्स बनाकर तैयार कर देती है। जी हाँ, बिल्कुल तीन क्विंटल। आप सोच रहे होंगे कि एक घंटे में तीन क्विंटल, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। तो रुकिए ज़रा, अभी हम आपको चिप्स बनाकर दिखाते हैं। यहाँ पर आप देखिए, इसमें एक दो नहीं बल्कि चार तरह के डिस्क दिए जाते हैं। इसका यूज करके आप राउंड शेप, ओवल शेप और लॉन्ग शेप में केले का चिप्स बना सकते हैं। इसके अलावा यदि आप चाहें तो आलू का चिप्स भी इसी मशीन में तैयार कर सकते हैं। मशीन के साइड में केला रखा हुआ है, इसके नीचे इलेक्ट्रिक कढ़ाई भी लगा दिए हैं, जिससे कि कटिंग होने के बाद चिप्स डायरेक्टली कढ़ाई में चले आएंगे और यहाँ पर फ्राई होना भी स्टार्ट हो जाएगा। आपको अलग से फ्राई करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, इससे आपका टाइम बहुत बचने वाला है। तो आ जाइए फिर सबसे पहले राउंड शेप में बनाने की कटिंग करते हैं। यहाँ मशीन के ऊपर आप देखिए एक कवर लगा हुआ है, इसे उठा लीजिए। अब यहाँ पर जो डिस्क दी गई हैं इसे मशीन में फिट करना है। देखिए अलग-अलग शेप के लिए अलग-अलग डिस्क दी गई हैं। तो सबसे पहले इसमें राउंड शेप के लिए डिस्क लगा रहे हैं। ये जो डिस्क है इसमें लगा लीजिए। इसके साथ ही में आपको नट वगैरह मिल जाते हैं, तो फिट करने के बाद इसे भी टाइट कर दीजिए। जब यह फिट हो जाए इसके ऊपर कवर को लगाया जाता है। चलिए इसको भी लगा देते हैं। अब यहाँ पर जो तीन नट दिए गए हैं इसे इन तीनों जगह पर लगाना है। इसे अच्छे से टाइट कर लीजिएगा जिससे कि कटिंग करने में आसानी हो जाए। इसे किसी भी छोटे टूल के यूज़ करके आप आसानी से टाइट कर सकते हैं। हालांकि असेंबल करना बहुत ईजी है, आपको मेहनत करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। सिंपली डिस्क को रखने के बाद इसके ऊपर कवर लगा दीजिए और जो भी नट वगैरह दिए जाते हैं इसे टाइट कर दीजिए। अभी देखिए डिस्क एकदम से फिट हो गया है। इसके कवर को नीचे कर दीजिए। यहाँ बगल में आपको पावर नॉब मिल जाता है, यहीं से आप मशीन स्टार्ट एंड स्टॉप कर सकते हैं। तो चलिए मशीन स्टार्ट करते हैं। अभी देखिए मशीन स्टार्ट हो गई है। अब आपको सिर्फ ऊपर से केला डालना है। यहाँ ऊपर से आप सिर्फ केला डालते जाइए और आगे साइड से आप देख सकते हैं कटिंग होकर लगातार केला एक लाइन से डायरेक्टली कढ़ाई में आ रहा है। दोनों काम एक साथ हो रहा है, तो ऐसा नहीं है कि आपको अलग से उठाकर कढ़ाई में डालने की ज़रूरत पड़ेगी, बल्कि कटिंग होने के बाद ये सीधा कढ़ाई में आता जा रहा है। तो फ्राई भी स्टार्ट हो गई है। अभी फिलहाल राउंड शेप का डिस्क लगाए हैं तो जो कटिंग हो रही है वो भी राउंड शेप में हो रही है। लेकिन अभी हम आपको डिस्क चेंज करके दिखाते हैं कैसे इसी एक मशीन के द्वारा आप ओवल शेप में और लॉन्ग शेप में कटिंग कर सकते हैं। जितना भी चिप्स की कटिंग हुई है वो इस कढ़ाई में फ्राई हो रहा है। इस कवर को ऊपर कर दीजिए। यहाँ पर जो फ्राई हो रहा है इसे छन्ने के माध्यम से चलाना है। केला फ्राई होने में थोड़ा टाइम लगता है। अगर इसको और भी क्रिस्पी बनाना है तो थोड़ा लंबे समय तक फ्राई करते हैं। कुछ देर बाद आप देखेंगे कि हमारा ये जो केला है वो एकदम से फ्राई होकर तैयार हो जाएगा। देखिए अभी तो फिलहाल राउंड शेप में चिप्स तैयार हुआ है, लेकिन यदि ओवल शेप में तैयार करना है तो इसके लिए भी आपको ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। सिर्फ डिस्क चेंज करना है, उसके बाद आप हर एक शेप में चिप्स बना सकते हैं। अभी इसमें ओवल शेप का डिस्क लगा दिए हैं। लगाने की प्रोसेस बिल्कुल सेम वही है जिस तरह हमने पहले डिस्क को लगाया था, सेम उसी तरह इसको भी लगा देना है। अब इसके ऊपर कवर लगाकर नट टाइट कर दीजिए। असेंबल करना बहुत ईजी है। सिंपली एक डिस्क को निकालिए, दूसरा डिस्क लगाइए और इसके ऊपर कवर लगा दीजिए।
इसका नट वगैरह फिट करने के बाद अभी देखिए मशीन एकदम से रेडी हो चुकी है। अब इसके कवर को नीचे कर देंगे। अभी आप देखिएगा किस तरीके से बिल्कुल ओवल शेप में चिप्स तैयार करते हैं। तो बस मशीन स्टार्ट करके यहाँ से केला डालते जाइए और कितने स्पीड में कटिंग हो रही है आप देख सकते हैं। कटिंग होते ही सीधा कढ़ाई में जा रहा है और फ्राई होना भी स्टार्ट हो गया है। कुल मिलाकर कहा जाए तो मशीन काफ़ी स्पीड वर्क कर रही है। इसका यूज़ करके आप सिर्फ एक घंटे में दो से ढाई क्विंटल केले की कटिंग कर सकते हैं। ज़्यादा मेहनत की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बस आपको डिस्क लगाना है और किस तरीके से कटिंग हो रही है वो तो आपने देख ही रहे हैं। इस चिप्स का आप शेप देखिए, बिल्कुल ओवल शेप में है। ये देखिए, दो डिस्क तो हमने आपको ट्राई करके दिखा दिया है। अब चलिए इसका तीसरा डिस्क लगाकर दिखाते हैं आखिर मशीन लॉन्ग शेप में किस तरीके से कटिंग करती है। तो यहाँ पर इसका जो तीसरा डिस्क है इसे भी लगाकर इसका कवर फिट कर दीजिए। अभी देखिए मशीन में तीसरा डिस्क लगा दिए हैं। तो चलिए मशीन स्टार्ट करते हैं और केला डालते ही ये देखिए बस कटिंग हो गई। मशीन इतने स्पीड वर्क करती है, ऊपर से डाला नहीं कि नीचे से कटिंग होकर डायरेक्टली कढ़ाई में आ गया। आप देख सकते हैं कितने स्पीड में कटिंग हो रही है। जो भी केला नीचे आ रहा है इसके लिए आप बड़े साइज का कढ़ाई यूज़ कर सकते हैं, इससे थोड़ा सा भी नीचे नहीं आएगा। अभी फ़िलहाल यहाँ पर छोटे साइज़ की कढ़ाई लगी हुई है, लेकिन आप कटिंग देखिए कितने बेहतरीन क्वालिटी में कटिंग हो रही है। अभी इसको फ्राई करना है और फ्राई करने के बाद इसमें मसाला वगैरह मिला देंगे तो बिल्कुल क्रंची और क्रिस्पी केले का चिप्स बनकर तैयार हो जाएगा। इस टाइम मार्केट में केले के चिप्स की मांग तो बहुत है, लेकिन आलू के चिप्स की मांग भी कुछ कम नहीं है। आपने देखा होगा कि हर कोई आलू के चिप्स खाना पसंद करता है, लेकिन उसके लिए आपको कोई अलग से मशीन लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बल्कि आप इसी मशीन में डिस्क चेंज करके उसकी भी कटिंग कर सकते हैं। जी हाँ, बिल्कुल एक ही मशीन में पूरा काम हो जाएगा। आलू के चिप्स कटिंग करने के लिए जो डिस्क दी जाती है बस उसे असेंबल कर दीजिए। असेंबल करने के बाद अभी देखिए मशीन एकदम से रेडी हो गई है और यहाँ ऊपर इसका जो बाउल दिया गया है यहाँ से आलू डाल दीजिए। डालते ही आप देखिए कितने स्पीड में कटिंग हो रही है। यहाँ पर आप लाइव कटिंग देख सकते हैं कि मशीन की जो वर्किंग है वो काफ़ी स्पीड है। इसमें कहीं ना कहीं देखा जाए तो घंटों का काम बस कुछ ही मिनटों में हो जाता है। इसमें एक एचपी का मोटर लगा हुआ है जिससे कि 960 आरपीएम में कटिंग हो रही है। स्पेशली इस मशीन के यूज़ करके आप सिर्फ एक घंटे में ढाई से तीन क्विंटल तक आलू या फिर केले की कटिंग कर सकते हैं। एक और मॉडल आता है जिसमें कि स्पीड कंट्रोलर भी दिया गया है, उसमें आप चाहें तो स्पीड भी कंट्रोल कर सकते हैं। उस मशीन में एक एचपी का ही मोटर लगा रहता है, उसका यूज़ करके आप सिर्फ एक घंटे में तीन से साढ़े तीन क्विंटल तक आलू या फिर केले की कटिंग कर सकते हैं। जी हाँ, बिल्कुल तीन से साढ़े तीन क्विंटल तक। ये जो चिप्स फ्राई हो रहा है इसमें ऑयल रहता है, तो इसका ऑयल निकालने के लिए आप ड्रायर मशीन का यूज़ कर सकते हैं जिससे कि ऑयल निकल जाता है। इसके बाद इसमें मसाला कोटिंग करने के लिए आप कोटिंग मशीन का यूज़ कर सकते हैं जिससे बिल्कुल मसालेदार क्रंची चिप्स बनकर तैयार हो जाता है।
अब ये जितना भी चिप्स तैयार हुआ है इसे पैक करना है और पैक करने के बाद आप अपना मार्जिन देखते हुए इसे डायरेक्टली मार्केट में सेल कर सकते हैं। यदि आप ड्रायर वगैरह यूज़ नहीं करते हैं तो सिर्फ एक ही मशीन से आप अपनी खुद की चिप्स की फैक्ट्री स्टार्ट कर सकते हैं, क्योंकि सबसे ज़्यादा मेहनत तो चिप्स की कटिंग करने में ही आती है। इसके अलावा यदि आप मशीन का प्राइस वगैरह जानना चाहते हैं तो स्क्रीन में आपको नंबर दिख रहा है, इस पर आप कॉल करके प्राइस वगैरह पूछ सकते हैं। अब देखिए मशीन पसंद आ गई है तो आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन तुरंत प्रेस कर लीजिए, क्योंकि The One Kitchen Equipments में आपको हर तरह की मशीन्स मिल जाएंगी।